हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे और आज का हमारा टॉपिक है wheremybooksgo. ये जो एक पोइट्री है जो कि wbyeats के द्वारा लिखी गई है। थ्रू दिस पोएम हमें जो स्पीकर है अपनी पोइट्री के थ्रू एक मैसेज की तरह देखते हैं, मतलब अपनी पोइट्री को एक मैसेज की तरह देखते हैं जो कि उन्हें बच्चों तक पहुंचानी चाहिए, जो कि हमें भी, बच्चों ही नहीं सब एडल्ट के पास भी जानी चाहिए। वो चाहते हैं कि उनकी पोएम खुद बच्चों की तरह प्यारी, खुश और इनोसेंट लगे। पोएट का ये मानना है कि जब बच्चे उनके पोइट्री को पढ़ेंगे या एडल्ट भी उनके पोइट्री को पढ़ेंगे तो उन्हें खुशी मिलेगी, उन्हें सुकून मिलेगा, उनके चेहरे पे स्माइल आ जाएगी, उनकी जो मोनोटोनस वाली ज़िंदगी थी, सैड ज़िंदगी, उनसे थोड़ी सी तो आज़ादी मिलेगी उनको। स्पीकर को उम्मीद है कि उनके सारे जो वर्क्स हैं, उनके जो सारे वर्ड्स, उनके जो सारे शब्द हैं, सबके दिल को छू लेंगे और उनके चेहरे पे मुस्कान लाएंगे। ये पोएम एक सपने के जैसा है जो सपने दिखाती है, जिसमें पोएट चाहता है कि उनके लिए उनके शब्दों में जो स्वीटनेस है आप उन्हें पहचानें और महसूस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम हमारा आज का poem. All the words that I utter and all the words that I write must spread out their wings untiring and never rest in their flight. So in lines का अर्थ है, ऑथर्स कह रहे हैं या पोइट कह रहे हैं दैट जो भी शब्द मैं बोलता हूँ, जो भी वर्ड मैं बोलता हूँ, जो भी वर्ड मैं स्पीक करता हूँ, उन सब का कुछ अर्थ है। Every word that he say have some purpose and meaning. और जो भी मैं लिखता हूँ, and all the word that I write, similarly every word that a speaker write down is also filled with same intention and feeling. Must spread out their wings untiring. It means इन शब्दों को बिना थके अपने पंख फैलाए हुए उड़ जाना चाहिए, बिना थके। यहाँ जो है स्पीकर इमेजिन कर रहे हैं उनके वर्ड्स को, उनकी पोइट्री को, उनकी कहानियों को पर लगे हुए हैं, उनके पंख है और उन्हें हमेशा उड़ते रहना चाहिए, उड़ते रहना चाहिए और आप अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच जाना चाहिए जब तक कि वो थके नहीं। In short they should keep flying tirelessly, मतलब उन्हें बिना थके उड़ते रहना चाहिए, उड़ते रहना चाहिए, क्योंकि वर्ड्स का, स्टोरी का, पोइट्री जो है ये हमेशा जवान रहते हैं, हमेशा आपको वही संदेश देंगे, वही मैसेज देंगे। हम रहे ना रहे बट आपकी जो स्टोरीज रहते हैं, आप जो इस दुनिया में काम किए वो हमेशा रहेंगे। फॉर एग्जांपल हिस्ट्रीज, हिस्ट्री में जितने भी लोग हैं आज नहीं हमारे बीच, हम पर हम आज भी उन्हें याद करते हैं। बेस्ट एग्जांपल अभी जस्ट हुआ रतन टाटा जी के बारे में। रतन टाटा की सोच आज भी ज़िंदा है और हमेशा ज़िंदा रहेगी, हज़ारों साल तक, जब तक इस दुनिया में है तब तक रतन टाटा जी का नाम तो लिया ही जाएगा। ऐसे बहुत लोग हैं, भगत सिंह हो गए, महात्मा गांधी हो गए, सबकी आदर्शवादी तो जो भी उनके नेचर है, पर्सनैलिटी, वो सबसे लोग इन्फ्लुएंस होते ही रहेंगे।
And never rest in their flight, और अपनी उड़ान में कभी भी नहीं रुकना चाहिए। This word should keep moving and moving and never stop, suggesting that they must continue until they reach the listener. जो सेम मैंने कहा, इस वर्ड्स को उड़ते रहना चाहिए, उड़ते रहना चाहिए तब तक जब तक कि वो अपना डेस्टिनेशन तक ना पहुंच जाए। Now coming to the next line, till they come where your sad sad heart is. जब तक ये तुम्हारे उदास दिल तक ना पहुँचे, until they reach your heart. यहाँ स्पीकर हमें ये कहना चाह रहे हैं, जो वर्ड्स है वो कहीं ना कहीं से रास्ता ढूंढ ही लेते हैं आपके दिल को टच करने का, वो आपके काफ़ी केयर करते हैं। और ये सब जो वर्ड्स है, यानी कि उनकी बुक है, पोइट्री है, और ये सब जो आपके मोनोटोनस सैड हार्ट को, आप जब बहुत दुखी रहते हैं, बोर फील करते हैं, तो आपको इंटरटेन करते हैं, आपको एक, अ, मतलब डार्कनेस से लाइट की ओर ले जाते हैं। And sing to you in the night, और रात में तुम्हारे लिए गाना बजते हैं। लाइक like, जब आपके पास ये वर्ड्स पहुंच जाते हैं, they are स-, तब वो आपके कंफर्ट और सूदनेस का एहसास दिलाते हैं। आपको ऐसा लगता है चारों तरफ गाना बज रहा है। आप जब खुश रहते हो, आप खुद ही इमेजिन कर सकते हो, आप डांस करते हो अकेले अकेले में, या बहुत खुश रहते हैं गाना गाते हो। तो वैसे ही इन स्टोरीज, इन पोइट्री का मेन मोटिव क्या है? आपको इन्फॉर्मेशन देना, ज्ञान देना और साथ ही साथ आपको मोटिवेट करना और खुश रखना। Coming to the next line, beyond where the water are moving, यानी कि उस जगह के आगे जहाँ पे पानी बहता है, beyond the place where water flows, the word must cross over all obstacle such as moving water representing challenging और डिफ़िकल्टीज। जैसा कि आपने देखा होगा रिवर में, रिवर के सामने कोई भी आ जाए, पत्थर कोई भी आ जाए, पानी उसे चीर के आगे निकल ही जाता है। पानी किसी के लिए नहीं रुकता। आप कितने बड़े हर्डल्स रख दें, पानी किसी के लिए नहीं रुकता। सो, यहाँ पे भी द स्पीकर बता रहे हैं, उनके जो वर्ड्स हैं, उनकी स्टोरीज, पोइट्री, वो सारे ऑब्स्टेकल क्रॉस करके आगे बढ़ते जा रहे हैं। सबको अगर वाटर अगर नॉर्थ से आ रहा है और ये साउथ तरफ से जा रहे हैं तो ऑटोमेटिक उसको भी क्रॉस कर सकते हैं, इतनी शक्ति है इनमें। जस्ट लाइक जैसे पानी की शक्ति है, वैसे हमारे वर्ड्स की भी शक्ति है, हमारे स्टोरीज़ की भी शक्ति है। हर हर्डल्स को, हर थिंकिंग को, हर ऑर्थोडॉक्स मेंटालिटी को भी चैलेंज कर सकती है। Now the last line, storm darkened और स्टेडली ब्राइट, चाहे कितना भी अंधेरा हो, सितारों की चमक में वो आगे बढ़ते ही रहेंगे। यहाँ पे ऑथर कहना चाह रहा है, स्पीकर कहना चाह रहा है दैट चाहे कितना भी अंधेरा हो या चाहे कितनी भी लाइट हो, उनके जो वर्ड्स हैं वो चमकते रहेंगे, ब्राइट चमकते रहेंगे और हमेशा आगे कंटिन्यू करते रहेंगे बढ़ना, वो किसी के लिए नहीं रुकेंगे। कितना भी सिचुएशन डिफ़िकल्ट क्यों ना हो, वो आगे बढ़ते ही रहेंगे।
सो, इस पोइट्री को इन शॉर्ट में मैं पूरा समझा रहा हूँ। यहाँ जो पोएट है, स्पीकर है, कहते हैं कि उनका जो हर एक शब्द है उसका कुछ पर्पस है, कुछ मीनिंग है। चाहे वह जो भी लिखते हो, जो भी बोलते हो, हर चीज़ का एक पर्पस है, एक मीनिंग है, जिसे कि सही डेस्टिनेशन पे पहुँचाने के लिए उन्होंने लिखा है। इनके वर्ड्स जो है एक उड़ान की तरह है, मतलब उड़ते रहते हैं और उनके डेस्टिनेशन तक पहुँचते हैं, चाहे वो रहे ना रहे, पर उनके जो वर्क्स हैं हमेशा रहेंगे। जैसे कि अगर आपसे कोई कहता है कि आप ज़िंदगी भर रह सकते हैं, क्या आप इस दुनिया में फॉरएवर रहेंगे, डेफिनेटली हमारा बॉडी नहीं रहेगा, पर हमारा जो आदर्श है, हमारी पर्सनैलिटी है, जो लोगों को फ्यूचर में इंस्पायर करते रहेंगी। और उनके जो वर्ड्स हैं, उनके जो शब्द उड़ते हुए आपके दिल तक पहुँचेंगे और रात में आपके लिए गाएंगे। रात में आपके लिए गाएंगे का मतलब है डैट आप सबसे ज़्यादा लोग हमेशा रात में ज़्यादा नर्वस फील करते हैं, अकेला महसूस करते हैं। तो उस टाइम पे जो जब नाइट हॉन्ट करती है आपको, उस टाइम पे अगर आप उनकी बुक्स पढ़ेंगे, उनकी मतलब किसी भी ऑथर्स के बुक्स पढ़ोगे तो आपको एक मोनोटोनस ज़िंदगी से आज़ादी मिलेगी, आपको अकेलापन नहीं खाएगा। कहते हैं ना, books are the best friend. Similarly वही कह रहे हैं, आप बुक से दोस्ती कर लीजिए, तब आप उदास नहीं रहेंगे। आपके दिल के पास सबसे पहले बुक रहेगा, because book is a real friend. और उनके ये जो वर्ड्स हैं, उनके ये जो काम है, वो चाहे कितना भी अंधेरा हो या कितने भी लाइट हो, वो चलते ही जाएंगे, चलते ही जाएंगे, वो कभी नहीं रुकेंगे। पोएट ने यहाँ पे इटर्नल इम्पैक्ट ऑफ लिटरेचर की बात कही है, जो कि लिटरेचर है, जो कि उनके वर्क है, वो इटर्नल है, वो कभी नहीं जाएंगे। जब तक ये दुनिया है तब तक तो वो रहेंगे ही, भले इंसान चले जाए पर उनके वर्क्स कभी नहीं जाते। जैसे कि मैंने पहले भी कहा था, हम रहे ना रहे बट हमारे जो सोच है वो रहती है। हम जैसे A P J Abdul Kalam, Mahatma Gandhi, Bhagat Singh, Ratan Tata, इन लोगों की जो सोच है, इन लोगों की जो देशभक्ति थी, इन लोगों की जो सोशल वर्क करना था, इन लोगों की जो पर्सनैलिटी थी, उनसे कई लोग इंस्पायर होते रहेंगे। अगर हम लिटरेचर की बात करें तो मुंशी जी प्रेमचंद हो गए, रॉबर्ट फ्रॉस्ट हो गए, इन लोगों से भी कितने लोगों ने इंस्पायर हुआ होगा, सरोजिनी नायडू हो गए, उनके लिटरेचर, उनकी पोइट्री से कितने लोगों ने इंस्पायर हुए होंगे। और उसमें कितने सारे इमोशंस हैं जो कि रीड करके हम फील कर लेते हैं। कितने सारे ऐसे पोएम हैं, आप जब पढ़ते हो तो आपको ऐसा लगता है हम सिचुएशंस को देख रहे हैं, कितने अच्छे से उन्होंने लिखा था। तो उसको हर पोइट्री में, हर पोएम में, हर स्टोरी में, हर नोवेल में कुछ ना कुछ इमोशंस रहता है और इमोशंस जो है आपको कनेक्ट करते हैं। और उनके वर्ड्स में, उनके इस वर्क्स में, उनके शब्द में और उनके काम में इतनी गहराइयाँ हैं कि आपको इन्फ्लुएंस भी कर सकते हैं। वो बहुत ही डीप मैसेज कन्वे करते हैं। ये सिर्फ आपको एक कनेक्शन महसूस नहीं कराते, साथ ही साथ आपको पीस देते हैं, एक संतुष्टि देते हैं, एक सेटिस्फैक्शन भी देते हैं, आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन भी देते हैं।
ये जो पोएम है रिफ्लेक्ट करता है कि लिटरेचर की, की क्या पावर है, उसकी जो पावर है आप सब तक पहुंच जाती है। आप खुद देख सकते हैं कि सोशल मीडिया के ज़माने पे हम लोग बाहर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, बस हम एक वीडियो देख लेते हैं, हम तुरंत इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, ब्रेन वॉश हो जाते हैं। वैसे अगर कोई, जैसा कि पहले नहीं था कुछ ऐसा सोशल मीडिया, तब हम लोग स्टोरी के थ्रू, न्यूज़पेपर के थ्रू हमें उससे नॉलेज मिलती थी और हम उसे कनेक्ट कर पाते थे। तो वैसे ही लिटरेचर में भी काफ़ी पावर है जो कि किसी भी बाउंड्री का मोहताज नहीं है, वो फ्री है, वो कहीं भी ट्रैवल कर सकता है, वो किसी के रोके नहीं रुक सकता। सो, दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, keep learning.